VIDEO में हम आपको english grammar के कुछ नियम हिंदी में कैसे आप सीखेंगे उन सब के बारे में आपको बताएंगे। देखिए इनका जगह, इनका जो यूज होता है किस जगह पे होता है तो आपको बता दें। देखिए किसी बड़ी जगह को दर्शाने के लिए इन का प्रयोग किया जाता है। जैसे I live in India, जैसे मैं भारत में रहता हूँ। तो यहाँ पे जो इन का जो प्रयोग किया गया है इंडिया के लिए, तो आप जानते ही हैं इंडिया काफ़ी हमारा बड़ा है अपना देश, और इसी में जो भी हमारा स्टेट वगैरह आएगा वो सब इसमें अंदर आएगा। चलिए आगे आपको बताते चले at के बारे में। देखिए at अगर बात करें तो देखिए at जो है किसी छोटी जगह को दर्शाने के लिए at का प्रयोग किया जाता है। जैसे आ, यहाँ पे दिया गया है कि I am at home, यानी मैं घर पर हूँ। चाहे आप एग्जाम्पल ऐसे भी बता सकते हैं कि I live at Bihar, ठीक है, आप बता सकते हैं ऐसे कि मैं बिहार में रहता हूँ, ऐसे भी आप डील कर सकते हैं। चाहे ऐसे भी आप एग्जाम्पल के लिए कर सकते हैं कि I live at Bihar in India, ऐसे भी आप दे सकते हैं। चलिए अब आगे आपको बता दें on का यूज के बारे में। देखिए जब कोई वस्तु, ध्यान देंगे, जब कोई एक वस्तु किसी दूसरी वस्तु के ऊपर हो तो उस पर on का प्रयोग किया जाता है। जैसे pen is kept on the table, pen जो है टेबल पर रखा हुआ है। एकदम सही बात है कि देखिए ना, यहाँ जो पेन है वो क्या चीज़ पे रखा हुआ है, टेबल पे रखा हुआ है। चलिए अब on टू के बारे में आपको बता दें। देखिए जब कोई एक वस्तु किसी दूसरी वस्तु के ऊपर गतिशील अवस्था में हो तो उसे on टू का प्रयोग वहाँ पे किया जाता है। जैसे I jumped on to the horse, यानी देखिए मैं घोड़े के ऊपर कूदा। यहाँ पे भी सही आप देख रहे हैं कि जब एक वस्तु जो है यानी मैं, वो क्या कर रहा है कि घोड़ा के ऊपर वो गतिशील है, यानी गति की अवस्था में है, इसलिए उस जगह पे on टू का प्रयोग किया जा रहा है। I hope आप सबों को VIDEO अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो हमारे VIDEO को लाइक, कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा नए हैं तो, और आप अपने दोस्तों के पास शेयर भी करेंगे जब अच्छा लगेगा आपको VIDEO तो। Thanks for watching this VIDEO.